हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और डब्ल्यू सी सी टू का लेटेस्ट वर्जन आ चुका है। उस लेटेस्ट वर्जन में हमें मिल चुका है आईपीएल ऑक्शन। तो आज इस वीडियो के अंदर करेंगे आईपीएल ऑक्शन का गेम प्ले और देखेंगे क्या ये गेम प्ले जो है आईपीएल ऑक्शन का रियल क्रिकेट से ज़्यादा मज़ेदार होता है या फिर ये रियल क्रिकेट का आईपीएल ऑक्शन ज़्यादा बेस्ट है। तो चलिए सब जानेंगे इसी वीडियो के अंदर। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो कि डब्ल्यू सी सी टू के अंदर जो उसका इंटरफेस है वो भी यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो ये ज़्यादा अच्छा लुक दिख रहा है मेरे हिसाब से तो एज कंपेयर टू जो पिछला लुक था डब्ल्यू सी सी टू का। तो चलिए डायरेक्ट हम जो है आईपीएल ऑक्शन की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ पे जो हमें टीम सिलेक्ट करने के लिए कह रहा है तो यहाँ से जो है हम मुंबई इंडियंस सिलेक्ट कर लेते हैं भाई, क्योंकि मुंबई इंडियंस जो है भाई मेरी फेवरेट टीम है। तो मुंबई इंडियंस को यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं। और मुंबई इंडियंस सिलेक्ट कर लेने के बाद में जो है हमें कुछ इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं। और इंस्ट्रक्शंस में भाई ये है कि आप जो है आईपीएल ऑक्शन की स्ट्रेटेजी रख सकते हो, आपको न्यू रखना है, रिटेंशन रखना है, रैंडम रखना है। तो मैं तो यहाँ पे न्यू पे सिलेक्ट कर दूंगा, जिसकी वजह से ये होगा कि जो है कोई भी प्लेयर यहाँ पर रिटर्न नहीं रहेगा किसी भी टीम के तरफ से। इसके बाद में यहाँ पर कुछ भाई साहब थोड़ी बकबक करते हैं, तो ये बकबक को भाई हम यहाँ से स्किप कर देंगे, हमें सब कुछ सुनना नहीं, हमें तो डायरेक्ट जो है गेम प्ले यहाँ पर देखना है। तो मैं इस भाई साहब की थोड़ी बकबक को यहाँ से स्किप कर देता हूँ। तो स्किप करने के बाद ये कुछ थोड़े इंस्ट्रक्शंस दे रहा है हमें कि हम कुछ ऑप्शंस को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो ये इंस्ट्रक्शन आप लोगों ने थोड़ा ध्यान से पढ़ लेना। ये जो इंस्ट्रक्शन बता रहा है ये है कि आप जो स्क्वाड चेंज करके देख सकते हो कि नेक्स्ट स्क्वाड कौन सा आने वाला है। उसके बाद में आप ऑटो प्ले भी कर सकते हो। यहाँ पर ऑटो प्ले से हो जाएगा कि जो है यहाँ पर प्लेयर्स ऑटोमेटिकली जो है सोल्ड हो जाएंगे और रिस्पेक्टिव टीम में चले जाएंगे। तो यहाँ पे ये स्क्वाड दिखा दे रहा है यहाँ पे कि ये जो प्लेयर्स है अब यहाँ से जो है परचेस के लिए आएंगे सामने। तो इनमें से हम पहले से स्ट्रेटेजी बना सकते हैं कि हमें कौन सा प्लेयर लेना है और कौन सा प्लेयर हमें नहीं लेना है। तो ये सारे प्लेयर्स देखने के बाद हम यहाँ पे अब ओके कर लेते हैं। तो ओके करते ही सामने डेविड वार्नर आ गए यहाँ पे बीट के लिए। और डेविड वार्नर का आपको नाम जैसे कि गलत दिख रहा होगा क्योंकि डब्ल्यू सी टू के पास में लाइसेंस नहीं है कि वो करेक्ट नाम यूज़ कर पाए प्लेयर्स के। तो ऐसे में भाई उन्होंने जो यहाँ पे नाम जो है थोड़ा इनकरेक्ट ले रखा है।
At the moment, we're holding two by the Punjab
और साथ में यहाँ पे कुछ डिटेल्स दे रखी है कि वो लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और उसका जो बैटिंग का रेटिंग सेवेंटी है, बॉलिंग का थर्टी है। और यहाँ पे उस पर बीट लग रही है। यहाँ पे अलग अलग जो फ्रेंचाइज है बीट लगा रही है। और हमें सामने नजर आ रहा है जो करंट बीट में कि उस पर अब तक कितनी बीट लग चुकी है।
Heroes.
पास ही में आपको ऑप्शन मिल जाएगा स्किप this player, मतलब यहाँ से आप जो इस प्लेयर को स्किप भी कर सकते हो।
By the Punjab Rockets.
और बीट लगाने के लिए जो बीट का ऑप्शन है उसको दबाना पड़ेगा। अगर आपको अपना जो है पैसा बढ़ाना है तो वो प्लस के सिंबल के ऊपर क्लिक करके आप जो वीडियो को वॉच करके या फिर कॉइन्स स्पेंड करके जो है अपना
At the moment, we're holding at two 50 Punjab Panthers.
वॉलेट को बढ़ा सकते हो।
Special talent right here, folks.
तो हमें तो मुंबई इंडियंस के अंदर डेविड वार्नर को नहीं लेना है, तो चलिए मैं इसको स्किप करता हूँ और मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर जो है यहाँ पे परचेज करके दिखा देता हूँ।
Lion. 50 lakhs. Punjab Panthers.
तो जो मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात कर रहा था उसका नाम है रोहित शर्मा। और आपको तो पता है मुंबई इंडियंस में रोहित शर्मा के बगैर कोई काम चलेगा ही नहीं। तो यहाँ हम रोहित शर्मा को परचेस करेंगे। तो यहाँ पे रोहित शर्मा के ऊपर बिड लगाना शुरू हो गई है। दो करोड़ जो उसका बेस्ट प्राइस है यहाँ पे रोहित शर्मा का। और अलग अलग फ्रेंचाइज जो है यहाँ पर रोहित शर्मा के ऊपर बीट लगा रही है। यहाँ पर उसकी बैटिंग रेटिंग आपको बता दो सेवेंटी और बॉलिंग जो है इसकी थर्टी परसेंट रेटिंग है इसकी। तो बीट लगाने देते हैं हम सारे फ्रेंचाइज को यहाँ पर और लास्ट में जब हमारी बीट लगाएँगे यहाँ पर और आखिर में भाई रोहित शर्मा को हम लेंगे लेंगे क्योंकि मुंबई इंडियंस में रोहित शर्मा का रहना तो बहुत ही ज़रूरी है। तो अब तक के यहाँ पे जो ढाई करोड़ की बीट लग चुकी है, इसके बाद दो करोड़ पंचहत्तर लाख की बीट लगा दी यहाँ पे दिल्ली ने। और बीट लगाना शायद जाती जाएगा क्योंकि रोहित शर्मा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। तो ऐसे में हर फ्रेंचाइज चाहेगी कि ये प्लेयर जो उनकी टीम में आ जाए तो एक स्ट्रॉन्ग टीम इनको मिल जाए। एज अ कैप्टन भी भाई रोहित शर्मा बहुत ही बढ़िया प्लेयर है। तो ये कोशिश करेंगे सारे फ्रेंचाइज के रोहित शर्मा को ले, लेकिन भाई आखिर में तो हम ही जीतेंगे। वैसे हम यहाँ पे राइट टू मैच का जो कार्ड है उसका यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि हमने जो शुरुआत में ही चॉइस कर लिया था कि हमें बिल्कुल न्यू फ्रेश स्क्वाड चाहिए, वहाँ पे कोई भी रिटर्न पॉलिसी नहीं होना चाहिए तो इसलिए हम यहाँ पे राइट टू मैच की पॉलिसी को यूज़ नहीं कर सकते। तो ऐसे में सारे प्लेयर्स खुले हैं, यहाँ पे कोई भी फ्रेंचाइज किसी भी प्लेयर के ऊपर बीट लगा सकती है और उसे परचेस कर सकती है अगर वो हाईएस्ट रेटिंग उसके ऊपर देगी तो। तो यहाँ अब तक के साढ़े पाँच करोड़ लग चुके हैं रोहित शर्मा के ऊपर और मैं अभी भी वेट कर रहा हूँ कि कब ये जो है बीट लगाना बंद करे अपोनेंट की जो फ्रेंचाइजेस है, ताकि भाई मैं एक बीट लगा के रोहित शर्मा को यहाँ पे परचेस कर लूँ। तो चलो मैं यहाँ से भी इसको स्केप पर तो डायरेक्ट एंड पॉइंट पर जाते जहाँ मैंने रोहित शर्मा को जो यहाँ पे परचेस किया हूँ। तो यहाँ पे दिल्ली की तरफ़ से जो ग्यारह करोड़ लग चुके हैं रोहित शर्मा के ऊपर और अब बारी आती है कि हम जो यहाँ पे बीट लगाए, क्योंकि और कोई फ्रेंचाइज यहाँ पे बीट लगाने को तैयार नहीं है। तो यहाँ पर मैं अब एक बीट लगा देता हूँ रोहित शर्मा पर, मैंने बारह करोड़ की यहाँ पे बीट लगा दी। अब ये भाई साहब पूछेंगे सारे फ्रेंचाइज से कि अब आप इस पे बीट लगाना चाहते हो, शायद अब कोई भी फ्रेंचाइज इस पे बीट नहीं लगाएँगे। और जी बिल्कुल यहाँ मुंबई इंडियंस पे रोहित शर्मा आ चुके हैं बारह करोड़ के अंदर। और जैसे कि आप देख सकते हो जो मेरे पास अस्सी करोड़ था तो बारह करोड़ जैसी कट हुई तो वहाँ सिक्सटी एट करोड़ आ चुका है। और लास्ट में आप नीचे की तरफ़ देख पा रहे होंगे कि बल्लेबाज का जो सिंबल है वहाँ पे वन स्कॉट ऐड हो गया है, मतलब बल्लेबाज जो वहाँ पे एक ऐड हो चुका है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि मेरा एक बैट्समैन यहाँ पर ऐड हो चुका है स्कॉट के अंदर। तो इसी तरीके से मैंने सारे प्लेयर्स को परचेस किया। तो मैं लास्ट में आपको जो डायरेक्ट लेके जाता हूँ एंड में इस ऑक्शन किया और मैं बताता हूँ कि मैंने किस किस प्लेयर को यहाँ पे परचेस किया, वरना अगर मैं सारे प्लेयर बताते रहूँगा तो फिर ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और फिर आपको मज़ा भी नहीं आएगा। तो मैं डायरेक्टली आपको वीडियो के एंड में लेकर जाता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो कि मैंने मुंबई इंडियंस के अंदर बहुत सारे प्लेयर्स को परचेज किया। रोहित शर्मा के बारे में तो आपको पता है, जॉर्ज बटलर को लिया, ब्रैंडन मैकेलम हुए, इसके अंदर आंद्रे रसल लिया। आंद्रे रसल को उन्होंने एज अ राउंडर नहीं रखा है, इसमें बैट्समैन की तरह रखा है यहाँ पर। तो इस बात पे मैं थोड़ा शौक हो गया। उसके बाद मैं चाहल रहा हूँ गेंदबाजी के अंदर, कुलदीप यादव को ले रखा हूँ, रविंद्र जडेजा है, हार्दिक पांड्या। हार्दिक पांड्या के बगैर तो आपको पता है गाइस, मेरी तो कोई मैच मैं खेल ही नहीं पाता हूँ हार्दिक पांड्या के बगैर। कगिसो रबाडा ले रखा हूँ, जसप्रीत बुमराह का तो होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी था। तो इस तरीके से मैंने कुछ इंपॉर्टेंस प्लेयर मुंबई इंडियंस के जो मेंटेन रखा और कुछ न्यू प्लेयर्स यहाँ पे लिए अपनी टीम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। बाकी सबके भी आप स्क्वाड देख लीजिए वन बाय वन करके कि दूसरे स्क्वाड्स में कौन कौन से प्लेयर्स आए।
तो मैंने यहाँ जब आईपीएल ऑक्शन का गेम प्ले किया डब्ल्यू सी सी टू में तो मुझे बहुत कुछ अच्छा लगा इसके अंदर। अगर मैं कुछ यहाँ पर उसके डिसएडवांटेजेस को या फिर कुछ पॉइंट्स बोलो जो गलत है, तो उसमें से पहला पॉइंट तो मैं यही कहूँगा दोस्तों कि ये जो है आईपीएल ऑक्शन खेलने के लिए हमें आठ लाख पॉइंट्स देना पड़ रहे हैं और तब जाके हम आईपीएल ऑक्शन को खेल पा रहे हैं। डब्ल्यू सी सी टू में ये शायद थोड़ा दिक्कत की बात है कि कुछ भी करने के लिए हमें बहुत ही ज़्यादा पॉइंट्स देना पड़ते हैं, लेकिन आठ लाख पॉइंट्स तो बहुत ज़्यादा ही हो जाते हैं। दूसरी बात मुझे ये लगी कि यहाँ पे जो है नाम प्लेयर्स के ठीक तरीके से नहीं रखा गया है। आईपीएल ऑक्शन का वो एक मज़ा रहता है कि जब प्लेयर्स के नाम सही तरीके से रहते हैं तो ज़्यादा मज़ा आता है, तो वो एक चीज़ थोड़ी मुझे अच्छी नहीं लगी। इसके बाद में जो है एनिमेशंस की कमी मुझे लगी कि जिस तरीके से आईपीएल ऑक्शन रियल क्रिकेट 18 में आपने देखा होगा कि आईपीएल ऑक्शन बिल्कुल रियल लगता है, जैसे कि रियल में होता है, तो उस तरीके का एक जो फीलिंग आना चाहिए था वो फीलिंग थोड़ी मुझे नहीं आई इसमें डब्ल्यू सी सी टू के आईपीएल ऑक्शन में। बाकी तो मुझे सब चीज़ें बढ़िया लगी और बाकी बहुत मज़ा आया। तो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों ये आईपीएल ऑक्शन डब्ल्यू सी सी टू का आपने गेम प्ले किया तो आपको कैसा उसमें कुछ अच्छी चीज़ें लगी या बुरी चीज़ें लगी, कमेंट में मुझे ज़रूर बता देना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे न्यू आ गए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो जल्दी मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।